आज के इस डिजिटल कक्षा में आप सबका स्वागत है मेरा नाम पर्विन सुताना है महिंदी CRT के जी वीवी वर्गल सिद्धी पेट जिले से हुँ प्रणाम बच्चों आज हम दस्वी कक्षा का नौवा पार्ट दक्षिनी गंगा गोधावरी के अंतरगत विधा विशेश और कभी पर्चे से सम्बंदित जानकारी प्राप्त करेंगे दक्षनी गंगा गोधावरी पाठ कौन सी विधा से संबंदित है क्या है देखेंगे तो बच्चों पहले यहाँ पर चित्री देखतर बताईए कि इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है हाँ यहाँ पर धार्मिक सल और संदर्शुनात आये हुए यात्री दिखाई दे रहे हैं याँ यहाँ पर यह क्या कर रहे हैं यात्रा करने आये है तो हमारा यह जो पाठ है यह पाठ का जो विधा है क्या है मैं यात्रा व्रुत्तांत पर आधारित है तो हमारे विधा विशेश से संबंधिच जानकारी अब हम प्राप्त करेंगे दक्षिनी गंगा गोदावरी यात्रा वृत्तांत पर आधारित है यहाँ गद्य की एक प्रमुक विधा के रूप में लिया गया है इसे क्या किया गया है मां इसे गद्या भागम लव दिनी प्रमुक अमयना रूपम लो छेचडमों जर्गिन्दी यात्रा वृत्ता अंत पाट में लेखक ने किसी दर्शनी स्थल से संबंधित अपनी अनुभों को बड़े ही रोचक एवं ज्यानवर्दक धंग से प्रस्तुत किया है अईति लेखक एँचे चरमा आयना एदैते उक स्थलाननी संदर्शिंचडम जर्गिन्दों दानी संबंधिन्चिना तने उक्का अनुभोदुल्नी उक्चाला गुपपगा रोचकंगा न्यानवर्दकंगा इए उसकमलो पंदुपर्चडमों जर्गिन्दी प्रस्तुत पाठ दक्षनी गंगा गोदावरी भी काका कालेलकरजी की द्वारा रची गई यात्रा उरुत्तांत पाठ है इदे इप्रस्तों मुँ मनमु चर्चिंच पुने इदे पाठम हुन्दो इदे ये वरी द्वारा रचिंच पबड़ीना पाठम हुन्दो इदे ये वरी द्वारा रचिंच पबड़ीना पाठम हुन्दो जो अपनी सब्त सरिता से लिया गया है इनकी रचना क्या है? सब्त सरिता इना रचन चीना इस सब्त सरिता आने रचन नुण्डी इन दक्षनी गंगा गोदावरी आने पाठानी तीस कोडमू जरिगिंदी इसमें लेखाक ने गोदावरी नदी से संबंदित प्राकृतिक सौंदर्य का पर्णन किया है इकड़ा लेखा एन्चे सरमा इना रचन ता? उका गोदावरी नदी इदैते उन्दो आ नदी उक्का प्राकृतिक संबंदर्य कुरिंची इकड़ा चाला चक्का गा वर्नी चडमू जरिगिंदी अभी दूसरा अंश क्या है कवी परिचय जो कवी के जीवन से संबंदित जानकारी हमें यहां मिलेगी देखे बच्चों हां तो पहले हम इनसे संबंदित कुछ मुख्य बिंदों पर प्रकाश डालेंगे इनका जीवनकाल, पूरा नाम, मात्र भाषा, शिक्षा, काल, भाषा पटत, भाषा, शैली, विचारधारा, साहत्य परचय, व्यवसाइक जीवन, रचनाय, पुरसकार इन सभी बिंदों पर हम संबंदित रोप में चर्चा करेंगे चुड़नम्म, इना जीवन परचयान संबंदिंचे, इबिंदों लमीदा आमाना मोकसारी, गमनींची दामू, वीटी गुरींची, पनमू, क्लुपतांगा तरिशकुन्दामू तो हम देखते हैं इनका जीवन काल, जन्म 18uchs 25े में 27 जिले महाराष्ट्रा में हुआ, इनका पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम दत्तात्रिय बालकृष्ण कालेल कर है और इनके पितागा नाम बालकृष्ण कालेल कर इनकी मात्र भाषा क्या है? इनकी मात्र भाषा मराठी है इनकी शिक्षा यह अपनी शिक्षा फगृष्ण कॉलेज होने से प्राप्त की है और काल देखें तो यह शुकल एवं शुकलोत्तर जुग के लेखक माने जाते हैं भाषा पटत्व ना के केवल अपनी मात्र भाषा तधा संस्कृत अंग्रेजी, हिंदी, गुजराती, बंगला श भाषाओं का गंभीर तरीके से भी इन्होंने अध्यान किया है अगर इनकी भाषा देखें तो कैसी होती हैं मा सरल बोधगम्य प्रवाहयुक्त खड़ी बोली इन युक का यदे थे भाषा उन्दवदी चला सरलंगा और यो बोधगम्यंगा प्रवाहयुक्त अंगा उन्ना खड़ी बोली यानी चपवच्चु शैली विवरनात्मक, परिचयात्मक, वेंग्यात्मक, वर्नानात्मक और चित्रात्मक होती हैं अगर हम देखें तो इनकी विचारधारा किस प्रकार की होती हैं देखेंगे, ये गांधी जी से बहुत प्रभावित थे स्वतंत्रता संग्रा में भी इन्होंने कई बार भाग लिया है और गांधी जी के द्वारा की गई सबी आंदलोनों में इन्होंने अपना योगदान दिया है इसलिए इनकी विचारधारा आजीवन किस प्रकार की थी? गांधी वादी विचारधारा का पालन किया और सबी आंदलोनों में इन्होंने अपना योगदान दिया इसलिए इनकी विचारधारा गांधी वादी से संबंदित विचारधारा कही जाती है अगर हम साहित्तिक परचे से संबंदित विंदू पर प्रकाश डाले तो निबंद, जीवनी, संश्मरन, यात्रा वृत्तान तक आधी गद्य विधाओं के रूप में वुपलब्द होते हैं वेवसाइक जीवन, अपने जीवन को प्रारांब कहा सेखिया, शिक्षक के रूप में आरंब किया, और बाद में वह सर्वोदय पत्रिका के संबादक के रूप में भी काम किया आयना, इमची सरम्मा आयने उकक जीवितानी, उका शेक्षक कुनी रूप में लो, आरंबी चुडं दरिगिंदी मरियो, सर्वोदय पत्रिकान कूड, आयना, संब्पादकुलुगा पन्चिडं दरिगिंदी हिंदुस्तानी प्रचार सभा, वर्धा, वे माध्यम से हिंदी की, खूब सेवा की, वे राजी सभा के, सदस्य उन्नी सो, बावन से लेकर, उन्नी सो सत्तावं तक रह चुके थे आयना, राजी सभा युका, सदस्यल्गा कूड, पन्चेडं जर्गिंदी अपड़नु जम, पन्तुम्देला, या भैर युदुन्देला, या भैर युदु वरकु आयना, युका सेवालनु आन्दे जडमों जर्गिंदी अगर इनकी रचनाए, प्रमुक रचनाए देखें तो स्मरन, यात्रा, धर्म साहित्य और पत्र आदी इनकी रचनाए हैं पुरसकार, पुरसकार के रूप में इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया तधा साहित्य अकादमी फेलोशिप भी इन्हें दिया गया है और भारत सरकार ने पदम विभूशन से भी सम्मानित किया है यह हमारे रचनाए ताका कालेल करजी से सम्मानित जीवन पर चैय है हाँ तो बच्चो अब यह जो दक्षनी गंगा गोजारी से सम्मानित विजहां विशेश और कभी पर चैय है आप सभी को आशा करती हूँ कि आप सभी को अच्छे से सम्मझ में आ गया तो बच्चो हम फिर अगली काक्षा में मिलेंगे धन्यवाद